तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ट्रांजिट कैंप के बारे में बात करने वाले हैं। तो इसका जो नोटिफिकेशन है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में आप लोग बताऊंगा कैसे आप इसका ऑफलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, फॉर्म फिलअप करने के बाद कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, इनवलप के ऊपर एड्रेस को कैसे लिखना होगा और क्या आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा इनवलप देना होगा। कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा। और यहाँ पे वीडियो शुरुआत करने से पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा दूँ, इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई जो कि यहाँ पे देख सकते हैं ट्रांजिट कैंप से है। इसके बाद मोमेंट कंट्रोल ग्रुप से दिया गया है। इसके बाद मोमेंट कंट्रोल जो कि यहाँ पे अलग-अलग यहाँ पे नेम दिया गया है, तो इससे आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं करना होगा, सभी यहाँ पे एक ही है और यहाँ पे एक ही फॉर्म इसमें जारी किया गया है। और एप्लीकेशन फॉर्म के लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट नौकरी न्यू डॉट इन पर जा सकते हैं, वहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा और नोटिफिकेशन की जानकारी आप लोगों को वेबसाइट से मिल जाएगी, वहीं से आप नोटिफिकेशन की कंप्लीट जानकारी को चेक कर सकते हैं। और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के बाद कुछ ऐसा आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, जो कि कुछ ऐसा आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा। और सबसे पहले ऊपर यहाँ पे आपको दिया गया इसमें पोस्ट नेम आपको देने के लिए, तो जिस भी पोस्ट के लिए आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं आपको इसमें पोस्ट नेम देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको अपना नेम देना होगा जो आपका नेम होगा। और नेम देने के बाद इसके बाद आपको यहाँ पे फादर का नेम देना होगा। और फादर नेम देने के बाद इसके बाद नेक्स्ट में आपको दिया गया मदर नेम देने के लिए मदर नेम भी आपको इसमें फिलअप कर लेना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया डेट ऑफ बर्थ देने के लिए जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा उसे आपको देना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको दिया गया है आपको अपना एज देने के लिए, यानी आपको लास्ट डेट से आपको एज कैलकुलेट करना होगा, यानी आपको यहाँ पे जो एज कैलकुलेट करना होगा अठारह फरवरी दो हज़ार बाईस से आपको अपना एज कैलकुलेट करना होगा। और कैलकुलेट करने के बाद जितना भी आपका ईयर, मंथ और डे में आपका एज आएगा आपको इसमें अपना एज यहाँ पे देना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको दिया गया है अटेस्टेड करने के लिए, यानी आपको यहाँ पे सबसे पहले फोटोग्राफ को चिपकाना होगा और उसे आपको यहाँ पे अटेस्टेड कर लेना होगा। जो आपका फोटोग्राफ होगा उसे आप चिपकाएंगे और इसके बाद ऊपर आपको यहाँ पे क्रॉस सिग्नेचर कर देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको देने के लिए जो आपका क्वालिफिकेशन होगा उसे आपको देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें कैटेगरी आपको देने के लिए जो आपकी कैटेगरी होगी ओबीसी, एससी, एसटी, यहाँ पे आपको इसमें अपना कैटेगरी यहाँ पे देना होगा। जो आपकी कैटेगरी होगी उसे आप यहाँ पे फिलअप कर लेंगे। और फिलअप करने के बाद इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस आपको यहाँ पे देने के लिए, यानी जो आपका पत्राचार का पता है उसे आप फिलअप करेंगे, जो कि यहाँ पे आपको पिन कोड के साथ अपना एड्रेस इसमें फिलअप कर लेना होगा। तो सबसे पहले आपको विलेज या मोहल्ला नेम फिलअप करना होगा।
इसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस नेम, इसके बाद डिस्ट्रिक्ट नेम और इसके बाद जो आपका पिन कोड होगा उसे आप यहाँ पे फिलअप कर लेंगे। और फिलअप करने के बाद इसके बाद नीचे आपको अपना परमानेंट यानी जो आपका अस्थायी पता होगा उसे आप फिलअप करेंगे। होम एड्रेस आप यहाँ फिलअप करेंगे तो यहाँ पे आपको सेमी फिलअप करना होगा। विलेज मोहल्ला सबसे पहले फिलअप करेंगे, इसके बाद पोस्ट ऑफिस, इसके बाद डिस्ट्रिक्ट का नेम और इसके बाद जो आपका पिन कोड होगा उसे आपको यहाँ फिलअप कर लेना होगा। अगर आपका दोनों एड्रेस सेम होगा तो यहाँ पे आप दोनों में सेम ही एड्रेस फिलअप कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको दिया गया इसमें डेट लिखने के लिए, तो यहाँ पे आप डेट लिखेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको प्लेस लिखना होगा, जहाँ से आप फॉर्म फिलअप करते हैं वहाँ का आपको यहाँ पे प्लेस नेम देना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर करना होगा, जो आपका सिग्नेचर होगा उसे आप यहाँ पे सिग्नेचर कर लेंगे। और इसमें जो आपको फॉर्म मिलेगा केवल यहाँ पे एक ही पेज में फॉर्म आपको दिया गया है, तो ऐसे आप आसानी से यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसके बाद बात करते हैं कौन कौन से आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपको लगाना होगा। तो यहाँ पे जो भी आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा उसके लिए आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट लिस्ट बनाया हुआ है और इसका जो पीडीएफ है आप लोगों को Telegram Channel मिल जाएगा, वहाँ से आप डॉक्यूमेंट लिस्ट का पीडीएफ डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं कौन कौन से आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगाना होगा। तो सबसे पहले जो आपको अपना डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे लगाना होगा, जो आपका बर्थ सर्टिफिकेट होगा उसे आप लगाएंगे, यानी जो आपका जन्म प्रमाण पत्र होगा उसे आपको लगाना होगा। बना होगा लगा सकते हैं, नहीं बना होगा उस तो उसके स्थान पे जो आपका टेंथ का सर्टिफिकेट होगा उसे आप लगा सकते हैं। और इसके बाद आपको अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन देना होगा, जो भी आप क्वालिफिकेशन दिखाए होंगे एप्लीकेशन फॉर्म में टेंथ ट्वेल्थ यानी मैट्रिकुलेशन इंटरमीडिएट, उसका आपको सर्टिफिकेट और मार्कशीट आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करना होगा। इसके बाद अगर आप यहाँ पे एस सी एस टी या ओ बी सी कैंडिडेट होंगे तो अपना कास्ट सर्टिफिकेट लगाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे दो एक्स्ट्रा फोटोग्राफ भी देना होगा, यानी आपको एप्लीकेशन फॉर्म में दो एक्स्ट्रा फोटोग्राफ आपको डाल करके सेंड करना होगा। और इसके बाद उसी में आपको यहाँ पे दिया गया दो आपको यहाँ पे सेल्फ एड्रेस इनवलप भी देना होगा, जिससे कि आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा तो बाई पोस्ट आपको भेजा जाएगा, जिसपे कि आपको कम से कम पाँच रुपये का डाक टिकट लगाना होगा। यानी जो आपके दोनों सेल्फ एड्रेस इनवलप होंगे दोनों पे आपको पाँच पाँच रुपये का डाक टिकट अलग अलग आपको यहाँ पे चिपकाना होगा और आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म के साथ ही डाल करके सेंड कर देना होगा। और इसके बाद अगर आप यहाँ पे पीएच कैंडिडेट होंगे, फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट होंगे तो उसका आप सर्टिफिकेट लगाएंगे। अगर आप यहाँ पे ईएसएम कैंडिडेट होंगे यानी आप भूतपूर्व सैनिक हैं और फॉर्म फिलअप करते हैं तो जो आपका डिस्चार्ज सर्टिफिकेट होगा उसे आपको लगाना होगा। और जो भी आप डॉक्यूमेंट लगाएंगे सभी आपको इसमें सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट आपको लगाना होगा। और इसी में नीचे आपको यहाँ पे पोस्टल एड्रेस भी मिल जाएगा, किस एड्रेस पर आपको यहाँ फॉर्म को फिलअप करके सेंड करना है यहीं से आप यहाँ पे लिख लेंगे, जो कि आपको इनवलप के ऊपर आपको लिखना होगा। और इसमें जो आपको सेंड करना होगा आप यहाँ पे स्पीड पोस्ट या तो आप रजिस्टर्ड पोस्ट कर सकते हैं। और जो लास्ट डेट है सेंड करने के लिए आप यहाँ पे 18 फरवरी 2022 तक फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको चेक करना होगा जिस भी डॉक्यूमेंट के लिए आप एलिजिबल होंगे वहीं केवल आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा और जो भी डॉक्यूमेंट लगाएंगे सभी आपको उसे सेल्फ अटेस्टेड कर लेना होगा। तो आपको जानकारी हो गई होगी कौन कौन से आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट को आपको लगाना होगा। और इसके बाद बात करते हैं इनवलप के ऊपर आपको एड्रेस को कैसे लिखना होगा। तो इसमें जो आपको इन्वलप लेना होगा, दो तो आपको यहाँ पे छोटा छोटा इन्वलप लेना होगा जिसपे कि आपको केवल आपको अपना एड्रेस लिख करके इन्वलप के साथ सेंड करना होगा। और एक ही आपको बड़ा इन्वलप लेना होगा जिसमें कि आपको सभी डॉक्यूमेंट डाल करके सेंड करना होगा। और उसके ऊपर आपको जो लिखना होगा, सबसे पहले आप ऊपर टू लिखेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको सेंटर का एड्रेस लिखना होगा जो कि आपको डॉक्यूमेंट लिस्ट से मिल जाएगा। यही एड्रेस आपको यहाँ पे लिखना होगा। और इसके बाद ऊपर आपको फॉर्म लिखना होगा और इसके बाद जो आपका एड्रेस होगा जहाँ से आप फॉर्म को फिलअप करके सेंड करते हैं वहाँ का एड्रेस आपको यहाँ पे देना होगा, या तो आप होम एड्रेस भी यहाँ पे दे सकते हैं। और बड़े वाले इन्वॉल्व के ऊपर केवल इतना ही आपको यहाँ पे लिखना होगा। और इसके बाद जो आपके दो छोटे इन्वॉल्व होंगे उसके ऊपर जो आपको लिखना होगा केवल ऊपर आप टू लिखेंगे और इसके बाद नीचे आपका जो एड्रेस होगा उसे आपको लिखना होगा। और यहाँ पे आपको पाँच रुपये का डाक टिकट चिपकाना होगा, जो कि आपके जो दोनों छोटे इन्वॉल्व होंगे उसके ऊपर आपको यहाँ पे दोनों पे एड्रेस लिखना होगा और वहाँ पे आपको दोनों पे अलग अलग पाँच पाँच रुपये का डाक टिकट चिपका करके इसके बाद जो आपका बड़ा इन्वॉल्व होगा यानी जो है ये वाला बड़ा इन्वॉल्व होगा इसके अंदर आपको सभी डॉक्यूमेंट डालना होगा। इसके बाद आपको दो आपका सेल्फ एड्रेस इन्वॉल्व होगा उसे भी आपको डालना होगा और दो एक्स्ट्रा फोटो आपको डाल करके आपको यहाँ पे स्पीड पोस्ट या तो आपको रजिस्टर पोस्ट कर देना होगा। तो ऐसे आसानी से आप यहाँ फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद डॉक्यूमेंट लगा सकते हैं और इसके बाद आपको सेंड कर देना होगा। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम है आपको फॉर्म को फिलअप करने में तो आप नीचे comment से comment कर सकते हैं, वहाँ पे आपको जानकारी दे दूंगा। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिए। अदर जानकारी के लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट नौकरी न्यूज़ डॉट इन पर जा सकते हैं, वहां पे भी आपको जानकारी मिल जाएगी और लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप जा कर के जानकारी को चेक कर सकते हैं। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।